हेलो दोस्तों, आज हम बात करेंगे एक बहुत ही फेमस लिटरेरी डिवाइस Anadiplosis की। दोस्तों Anadiplosis ये एक तरह का रिपीटेशन है। सबसे पहली बात तो ये है कि Anadiplosis एक ग्रीक लैंग्वेज का शब्द है, जिसका मतलब होता है रिपीट करना। यानी या तो अब ये रिपीटेशन सेम लाइन में होगा या फिर दो अलग-अलग लाइन में होगा। अगर एक ही लाइन में रिपीटेशन होगा तो इसका मतलब ये है कि उनके बीच में कोई कोमा आपको इस तरह से दिखाई देगा, और अगर ये रिपीटेशन दो अलग-अलग लाइन में होगा तो इसका मतलब ये है कि उनके बीच में फुल स्टॉप वगैरह कुछ ना कुछ ज़रूर आएगा। तो ये रिपीटेशन या तो जैसे कि अगर कोमा एक सिंगल लाइन में रिपीटेशन हो रहा है तो बीच में कोई कोमा आएगा और कोमा से पहले जो वर्ड है वो कोमा के या तो फ़ौरन बाद आ जाएगा या फिर एक आध वर्ड के बाद में वो आ जाएगा, क्योंकि आप यहाँ पर देख रहे हैं नियर, ठीक है। यानी ये ज़रूरी नहीं है कि कोमा के पहले जो वर्ड है कोमा के बाद फ़ौरन आना चाहिए, हो सकता है कि उससे पहले एक वर्ड यहाँ पर इस तरह से आपको, जैसे कि यहाँ पर आ रहा है आई, कोमा से पहले है गिव और कोमा के बाद क्या होना चाहिए था गिव, लेकिन गिव नहीं है बल्कि क्या है आई। तो आपको ये ध्यान रखना है कि Anadiplosis अगर सिंगल लाइन में हो रहा है और बीच में कोमा है तो कोमा से पहले जो वर्ड है वो कोमा के फ़ौरन बाद भी आ सकता है और एक वर्ड के बाद भी वो आ सकता है, ठीक है। एग्जाम्पल है इसका, जैसे कि when I give I give myself, ठीक है, ये Anadiplosis है। नेक्स्ट लाइन से और समझा आप इसको, इस लाइन में देखें Lycidas is dead, dead at his prime. यहाँ पर देखिए ये भी सिंगल लाइन का रिपीटेशन है जो कि Anadiplosis है। देखिए कोमा से पहले है डेड और कोमा के फौरन बाद भी है डेड, तो देखो ये बिल्कुल सही है, कोमा से पहले जो वर्ड है कोमा के फौरन बाद है, ये Anadiplosis है। लेकिन ये ज़रूरी नहीं है कि कोमा के पहले जो वर्ड हो वो कोमा के फौरन बाद हो, ये भी ज़रूरी नहीं है। इसी तरह आप यहाँ देख रहे हैं कि कोमा से पहले जो वर्ड है वो कोमा के फौरन बाद नहीं है, बल्कि उससे पहले आपको यहाँ पर आई दिखाई दे रहा है, ठीक है। तो बेसिकली Anadiplosis ये एक रिपीटेशन ही होता है, और रिपीटेशन कैसा, यानी अगर सिंगल लाइन में है तो कोमा का आपका ध्यान रखना है, और अगर फुल स्टॉप भी आ रहा है, दो लाइन है या एक ही लाइन के अंदर फुल स्टॉप है, तो फुल स्टॉप से पहले जो वर्ड होगा वो फुल स्टॉप के फौरन बाद आ जाएगा, या फिर एक वर्ड बीच में लेकर उसके बाद वो आ सकता है।